वेलकम है गाइस आप सभी का आपके अपने चैनल techpoke पे। थोड़ा सा ये इशू लग सकता है कैमरे में क्योंकि आज मैं कैमरे से रिकॉर्ड नहीं कर रहा हूँ, मैं फ़ोन के कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और देखते हैं गाइस कैसी आती है क्वालिटी, वीडियो की क्वालिटी आप मेरे को ज़रूर बताना। यहाँ पे आज हम कंपेयर करेंगे न्यूक्लियस को Ambrane की वाइज ग्लेज से, ठीक है। Ambrane की वाइज ग्लेज में मैंने ये टेम्पर्ड भी चढ़ाया है, मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आ जाऊँगा कैसे मैंने टेम्पर्ड चढ़ाया और यहाँ पे बबल्स भी आ गए हैं, तो गाइस उसके लिए अलग, अलग से वीडियो मिल जाएगी। और वैसे आप खुद मत चढ़ाना, <laughs> इशू आ सकता है, जैसा मैंने चढ़ाया मैं सही से चढ़ा नहीं पाया था एक्चुअली। यहाँ पे बेजल्स देख सकते हो किस तरीके से कैसे मिलती है दोनों में ही, आप मेरे को बताना मतलब किस में कम है किस में ज़्यादा है। वैसे तो मेरे को आ, मैं कहूँ तो यहाँ पे इसमें ज़्यादा लग रही है मेरे को, नीचे की साइड से चिन्ह इस वाली में, ठीक है, आ, मतलब Ambrane में। और यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा कमाल की मतलब प्रीमियम लग रही है मेरे को, मतलब पकड़ते ही मतलब प्रीमियमनेस आ जाती है इसमें न्यूक्लियस में। I know यहाँ पे न्यूक्लियस महंगी भी तो है, ऑब्वियसली बात है, चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये की प्राइस, मतलब पैंतालीस सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में मिल रही है, ठीक है। फोर थाउजेंड रुपीज़ से नीचे जाती है ना न्यूक्लियस आपकी, तो आपकी वैल्यू फॉर मनी बन जाती है, ठीक है। और ये जो Ambrane की वाइज ग्लेज है ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट है और उतनी ज़्यादा प्रीमियम नहीं लगती अगर मैं इसके सामने कंपेयर करूँ, क्योंकि एल्यूमिनियम की केसिंग कहाँ पे कहाँ पे आपका ये पॉलीकार्बोनेट बिल्ड, ठीक है। और यहाँ पे ये वॉच अभी थ्री थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस ब्रैकेट में लॉन्च मतलब सेल पे जाएगी, नेक्स्ट सेल पे जो जाने वाली है, ठीक है। और लुक और फील तो दोनों का ही कमाल का मिलता है। यहाँ पे बार बार फोकस कैमरा लॉक कर लेता हूँ फोकस को मैं, ठीक है। तो ओवरऑल इस तरीके से मिल जाता है। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे वन पॉइंट सेवन एट इंचज़ की डिस्प्ले, यहाँ पे वन पॉइंट सेवन एट इंचज़ की डिस्प्ले मिल जाती है, दोनों में ही सिमिलर डिस्प्ले मिलती है, बट डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पे किसकी बेटर किसकी नहीं वो भी चेक करते हैं। यहाँ पे वन सेकेंड, ये रही पीक ब्राइटनेस अगर मैं इसमें बढ़ा दूँ तो इस तरीके से लगती है, और इसमें पीक ब्राइटनेस अगर मैं बढ़ा दूँ यहाँ पे तो इस तरीके से लगती है। यहाँ पे हज़ार निट्स की ब्राइटनेस है और इसमें भी आपको पाँच सौ निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, बट यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल्स डेफिनेटली यहाँ पे कह सकते हो दोनों में ही अच्छे मिलते हैं। और यहाँ पे पता नहीं चल पा रहा है कि मतलब हज़ार निट्स की ब्राइटनेस के बावजूद भी यहाँ पे न्यूक्लियस इसकी बराबरी कर ले रही है, ये अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे वॉच फिर दूसरा लगाना पड़ेगा I guess, ठीक है। थोड़ी सी लाइटनिंग कम कर देता हूँ एक्चुअली, इसकी वजह से मुझे लग रहा है कि मतलब यहाँ पे ज़्यादा वो हो रहा है, लाइटनिंग कम करता हूँ अब, ठीक है थोड़ा सा, है ना। तो गाइज़ यहाँ पे इस तरीके से मिल जाता है। मोटापा तो ऑब्वियसली बात है इसका ज़्यादा है न्यूक्लियस का एज़ कंपेयर टू Ambrane, और two point five D curve glass वैसे दोनों मिल जाता है। एप्पल के लुक के साथ आती है, लास्ट मीडियम रिस्ट के लिए परफेक्ट है आपकी, ठीक है। थिन रिस्ट पे चल सकती है बट ये वॉच, ठीक है, ज़्यादा थिन नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखना है, ठीक है। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वैसे दोनों मिल जाती है, डेडिकेटेड सेंसर के साथ वैसे दोनों ही वॉचेज आती हैं, बट ये वाली वॉच जो है ना Ambrane की वाइज ग्लेज, ये आपकी थिन रिस्ट पे नहीं चल पाएगी, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और पीछे ग्लास्टिक बैक मिल जाता है, यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट मिलता है, यहाँ पे पूरी की पूरी वॉच पॉलीकार्बोनेट की, यहाँ पे Ambrane की ब्रांडिंग मिल जाती है और चार्जिंग के लिए पिंस मिल जाती है दोनों में ही। डेडिकेटेड सेंसर के साथ वैसे दोनों ही आती हैं। यहाँ पे strap size twenty two M M after market का आप चूज़ कर सकते हो। इसमें जो स्ट्रैप है ना, मतलब न्यूक्लियस में, ये थोड़ा सा डिफरेंट है, मतलब ट्वेंटी टू एम एम की तरह ही है, बट यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है। ये आपको अमेजोन पे मिल जाएगा, मैं इसमें वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा अगर आपको इस, इसके स्ट्रैप्स बाय करने हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग वैसे कंपैरिजन मांग रहे थे मतलब इन दोनों वॉचेस का, तो मैंने सोचा कि आज ले ही आते हैं, मतलब बहुत दिनों बाद, चलो कुछ ना कुछ यहाँ पे, ठीक है।
I don't know यहाँ पे सही से वो नहीं हो रहा है, मुझे लग रहा है, क्योंकि फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ एक तो मैं, ठीक है। तो गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो अभी तक इस वीडियो को एंजॉय करो और बेल आइकन कॉल कर दो। साथ में हमारे techpoke चैनल को भी टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम अमेजिंग डील डालते रहते हैं। वैसे लो प्राइस लिंक आपको बेस्ट प्रोडक्ट पे मिलती रहती है, ठीक है। तो गाइज़ सबसे पहले ऊपर की साइड से स्वाइप करते हैं तो यहाँ पे टॉगल मेन्यू मिल जाता है। ये एक्जैक्टली कॉपी है फिट शॉट क्रिस्टल की और ये आपकी विजनरी की तरह लगती है। लुक और फील भी अच्छा है इसका और एप्पल की तरह लुक मिलता है इसका, आप समझ सकते हो, ठीक है। ये थोड़ा सा डिफरेंट लुक में आती है, बोट की वॉच एक्शन प्रो की तरह लुक मिलता है इसका, ठीक है। और यहाँ पे आपको कनेक्टिविटी शो करता है, यहाँ पे कॉल कनेक्टिविटी यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हो और इसी के साथ साथ वाटर लॉगआउट का ऑप्शन मिलता है। इसमें वाटर लॉगआउट का ऑप्शन नहीं है। और यहाँ पे टेम्परेचर भी शो करता है, मतलब वेदर, यहाँ पे वेदर शो करता है ट्वेंटी फोर डिग्री सेल्सियस। और यहाँ पे ये आपका सेटिंग का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलता है। तो आ, मैं कह सकता हूँ कि Ambrane की वॉच में जा जो आपका फीचर्स के मामले में Ambrane की वॉच कमाल की मिलती है वैसे, ठीक है। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, सेटिंग में आपको रेज टू वेक मिल जाता है, यहाँ पे सिक्सटी सेकंड तक रेज टू वेक काम करता है। यहाँ पे यहाँ पे ऑटो स्लीप का ऑप्शन मिलता है, थर्टी सेकंड तक काम करता है, ऑलमोस्ट हाफ मिल जाता है। मेन्यू स्टाइल यहाँ पे लिस्ट और ग्रिड वाला मिल जाता है। यहाँ पे मेन्यू स्टाइल कहाँ गया, ये रहा, थ्री इंटू इसका टच देखो, थ्री इंटू मेन्यू स्टाइल मिल जाते हैं, ठीक है। अब अगेन गाइज अगर मैं आपको इसका टच चेक करना है ना, मतलब Ambrane की वाइज ग्लेज का, तो आप इसको सरफेस पे रख दो, उसके बाद ऐसे करके हाथ से टच चला के देखो, नहीं चलेगा, इसमें चल जाएगा, मतलब आपकी न्यूक्लियस में। बट इसमें पता नहीं टच सेंसिटिविटी उतनी अच्छी है नहीं, मतलब ओ टी अपडेट के थ्रू रिजॉल्व हो सकती है, पता नहीं कंपनी करेगी नहीं करेगी, वो तो मेरे को नहीं पता, बट कर देना चाहिए कंपनी को। मैं यहाँ पे ये हम्म और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे नीचे की साइड चलते हैं, यहाँ पे और क्या चीज़ें मिलती हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाती है, यहाँ पे भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है, ये रही always on display all time तक ऑन रहती है, वैसे दोनों में ही आपको मिल जाता है। इस तरीके से यहाँ पे मैंने ऑफ कर रखा था, अभी हम ऑन कर देते हैं। बैटरी ज़्यादा खाएगी, ऑब्वियसली बात है, मैंने चेक किया बैटरी मतलब थर्टी परसेंट निकल गई एक ही रात में ही, अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन रखते हो तो, ठीक है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको क्विक मेन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको फाइंड माई फ़ोन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पे प्रॉपरली रिंगटोन को आप वो कर सकते हो या म्यूट या वाइब्रेशन पे लगा सकते हो, प्रॉपरली मोड चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। और वाइब्रेशन पे रखना है तो आप वाइब्रेशन आप पे भी रख सकते हो इस तरीके से। इसमें भी मोड चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, ऐसा इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अगर मैं जाऊँ वाइब्रेशन में जाते हैं तो यहाँ पे मोड चेंज कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे वाइब्रेशन है, बेल है, वाइब्रेशन है, बेल है, म्यूट का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मिल जाती हैं इसमें भी। और दैट्स इट, यहाँ पे टैप करके होम पे आते हो दो बार। और गाइज अगर मैं बात करूँ यहाँ पे राइट साइड में स्वाइप करते हैं तो शॉर्टकट्स दोनों में स्टार्ट हो जाते हैं यहाँ पे चलने इस तरीके से, और दोनों में इंटरनल मेमोरी और बड्स को पे करने का ऑप्शन नहीं मिलता। मैं आपको बता दूं first of all left side में स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे मेन्यू स्टार्ट हो जाता है लिस्ट वाला टाइप का। और नीचे की साइड से स्वाइप करते हैं तो यहाँ पे मैसेज नोटिफिकेशन आ जाते हैं, यहाँ पे इस तरीके से देख सकते हो। यहाँ पे थोड़े से मतलब बड़े फॉन्ट मिलते हैं, यहाँ पे आपको थोड़े छोटे फॉन्ट मिलते हैं, तो यहाँ पे ये थोड़ा सा डिफरेंस है। अब गाइज यहाँ पे सबसे पहले कॉलिंग फैसिलिटी चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा सा बैटरी इसमें लो है, कहीं ना कहीं बैटरी मैं अगर मैं इसकी यूजेस की बात करूँ तो अराउंड मेरे को थ्री डेज़ का बैटरी लाइफ मिल रहा है, मतलब न्यूक्लियस से। तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल तो इसकी बैटरी कम हो गई है, मैं कॉल चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे मिला के दिखाता हूँ आपको, ठीक है।
नमस्कार।
जी पे आपका स्वागत है।
तो गाइज इस तरीके से लाउडनेस मिलती है। लाउडनेस कमाल की है, मतलब अच्छी खासी लाउड है।
आपका अकाउंट बैलेंस नेगेटिव है, यानी उसमें बकाया राशि शून्य से भी कम है। कृपया अपने बकाया राशि का भुगतान जल्द से जल्द करें और अपने
और ट्रांसफ़र भी कर सकते हो, यहाँ से कट कर सकते हो, ठीक है। अब इसमें सुनते हैं ग्लेज में। ग्लेज में अगर हम यहाँ पे चलें फ़ोन पे, यहाँ पे रिसेंट में चलते हैं, ये रहा।
नमस्कार, वी में आपका स्वागत है।
थोड़ा बास कम है इसमें, बास ज़्यादा मिलता है, दैट्स इट, और कोई डिफरेंस नहीं है मेरे ख्याल से, ठीक है।
आपका अकाउंट बैलेंस नेगेटिव है, यानी उसमें बकाया।
ट्रांसफ़र इसमें भी कर सकते हो। अब गाइज वॉइस असिस्टेंट चेक कर लेते हैं। वैसे यहाँ पे what is the weather of Faridabad. वैसे मैं एक चीज़ बताऊँ आप सभी को कि मतलब दोनों में ही आप इसमें, अ, सॉन्ग्स को सुन सकते हो। आवाज़ बढ़ानी तो ऑन द फ़ोन से आप बढ़ा सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। वॉइस असिस्टेंट अच्छी तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे और क्या चीज़ चेक करनी है, सारी की सारी चीज़ चेक करनी है हमको। यहाँ पे इधर की साइड से मेन्यू खुल जाता है और यहाँ पे टैप करती है बटन, मेन्यू खुल जाता है। यहाँ पे वर्कआउट मोड मिल जाता है। सबसे पहले हम यहाँ पे वॉकिंग करेंगे और फिफ्टी स्टेप चलेंगे। यहाँ पे देखेंगे एक्यूरेसी किसमें बेटर मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये रहा एक्सरसाइज, यहाँ पे वॉकिंग और यहाँ पे भी हम वॉकिंग कर लेते हैं। फिफ्टी स्टेप्स चलूँगा और देखेंगे यहाँ पे एक्यूरेसी किसमें बेटर मिलती है, किसमें कम मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे फिफ्टी स्टेप्स हैं, ठीक है, फिफ्टी स्टेप्स एग्जैक्टली दिखा रहा है, फिफ्टी फाइव में दिखा रहा है। तो न्यूक्लियस में एक्यूरेसी स्लाइटली बेटर है as compare to this one, slightly better है, मतलब एकदम एकदम एग्जैक्ट बेटर नहीं कहूँगा, बट स्लाइटली बेटर मिलती है न्यूक्लियस में, मतलब एग्जैक्ट बता रहा है वैसे तो। उसके बाद वर्कआउट के बाद हार्ट रेट मॉनिटर मिल जाता है। हार्ट रेट को टू द एयर चेक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे तुरंत यहाँ पे बोल दिया कि, तो यहाँ पे तो नहीं बता रहा है, बैक करते हैं। उसके बाद एक्टिविटी ट्रैकिंग है, फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है। फ़ोन तो हमने चेक कर लिया। S P two level monitor check करते हैं ओवर टू द एयर एक बार। इसमें तो तुरंत यहाँ पे बता दिया कि प्लीज़ वियर करेक्टली। देखो जैसे आप यहाँ पे टैप करते हो इस पर प्लीज़ वियर करेक्टली, दोनों में ही यहाँ पे अच्छी तरीके से काम कर रहा है। और बीपी मॉनिटर तो मिलता नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको ब्रीथ रिलैक्स का मोड मिल जाता है, स्ट्रेस मॉनिटर मिल जाता है। यहाँ पे आपको S P two level monitor के बाद एक्सरसाइज मोड मिल जाता है, एक्सरसाइज रिकॉर्ड मिल जाता है। उसके बाद मैसेज नोटिफिकेशन मिल जाता है, ब्रीथ रिलैक्स का मोड है और वेदर अपडेट्स हैं, शटर बटन मिल जाता है, प्लेयर का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे भी आपको गेम्स मिल जाते हैं, इमोशन टेस्ट का ऑप्शन मिलता है और मतलब Ambrane की वाइस ग्लेज में म्यूजिक प्लेयर का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे प्लेयर का ऑप्शन मिलता है, प्लेयर का ऑप्शन इस तरीके से मिल जाता है, दोनों में सिमिलर ही मिलता है मेरे ख्याल से। और बैक करते हैं यहाँ पे, और स्लीप मॉनिटर का ऑप्शन मिल जाता है। अलार्म आप इन द वॉच इटसेल्फ नहीं लगा सकते इसमें, इसमें आप लगा सकते हो, मतलब ग्लेज में ये प्लस पॉइंट है। मैंने कहा ना ग्लेज में आपको जो फीचर्स हैं वो ज़्यादा मिलते हैं, मतलब अगर मैं कंपेयर करूँ चाहे विजनरी से या इससे कंपेयर करूँ। बट विजनरी में दो फीचर ऐसे हैं कि जो मतलब Ambrane की वॉच ले ही नहीं सकती, जो इंटरनल मेमोरी और बर्ड्स को पेयरिंग करने का ऑप्शन। मोर में जाते हो टॉर्च है, कैलकुलेटर है, यहाँ पे भी आपको कैलकुलेटर मिल जाएगा इस तरीके से, दोनों मिल जाता है। बट यहाँ पे एक प्लस पॉइंट है ग्लेज में कि यहाँ पे गेम्स मिल जाते हैं जो कि इसमें न्यूक्लियस में नहीं मिलते। फ्लैश लाइट इसमें मिल जाती है और उसके बाद यहाँ पे डायल का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे अदर्स का ऑप्शन मिल जाता है। फ्लैश लाइट एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पे इस तरीके से मिलती है और यहाँ पे भी मैं चेक कर लेता हूँ, देख सकते हो आप गाइज, है ना, तो इस तरीके से मिल जाता है। अब गाइज यहाँ पे अब हम चेक करते हैं ओवर टू द हैंड्स पहन लेते हैं। यहाँ पे सारी सारी चीज़ तो चेक हो ही गई है। ओवर टू द हैंड्स पहन के एक्यूरेसी टेस्ट कर लेते हैं दोनों ही वॉचेस की। सो गाइज फाइनली मैंने दोनों ही वॉचेस को पहन लिया, कमाल की लग रही है वैसे हाथों में। और यहाँ पे ऑक्सीमीटर को भी हम पहन लेते हैं, ठीक है, ये रहा, और ऑन कर देता हूँ मैं इसको। यहाँ पे हम चेक करते हैं, टेस्ट करते हैं। वैसे कहीं ना कहीं इसमें ज़्यादा मतलब ब्राइट मिलती है डिस्प्ले न्यूक्लियस में आपकी। I know बहुत सारे लोग बोलेंगे कि महंगी भी तो है वॉच, I know यहाँ पे महंगी है, बट जो है वो आपके सामने है। यहाँ पे इस तरीके से दिखा रहा है, इसमें 98 शो कर रहा है, 99, और एस पी टू हमारा 99 है और हार्ट रेट 76 दिखा रहा है, ठीक है। और ओके, न्यूक्लियस अभी कर रही है, Ambrane आपकी क्लोज टू एक्यूरेट दिखा रही है अभी तो 77 है, 76, 77, ओके क्लोज टू एक्यूरेट है हमारी ये वाली वॉच भी, ठीक है। इस तरीके से मिल जाता है आपको। अब guys S P O two check करते हैं, ये रहा। But guys S P O two के लिए मैं रिकमेंड नहीं करता आपको कि मतलब आप ऑक्सीमीटर का आ, मतलब इसका वॉच का माने वॉच को एज ए रेफरेंस ही ले सकते हैं। ऑक्सीमीटर ही आप यूज़ करें अगर आपको कोई मेडिकल प्रॉब्लम है तो। तो गाइज यहाँ पे वैल्यू फॉर मनी कौन सी है? ग्लेज ऑब्वियस ही बात है, कहने वाली बात ही नहीं है इसमें। बट अगेन दो हज़ार रुपये में किसी को मिल नहीं रही है अभी, क्योंकि इसका जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा, थ्री थाउजेंड रुपीज़ में जाएगी ये। तीन हज़ार रुपये में वैल्यू फॉर मनी मैं नहीं कहूँगा, इससे बेटर आपकी फिट शॉट की क्रिस्टल रहेगी वैल्यू फॉर मनी, क्योंकि उसमें आपको मेटल का मिलता है फ्रेम पूरा, और दूसरा जो क्राउन है वो वर्किंग है। तीसरा सेंसिटिविटी बेटर मिलती है डिस्प्ले की। इसकी डिस्प्ले की सेंसिटिविटी उतनी अच्छी नहीं है, मतलब अगर आप सरफेस पे रख के चलाओगे ना, आप चेक कर लो, आपके पास कोई और वॉच हो उससे चेक करो, आप ग्लेस को रख दो सरफेस पे और अपनी दूसरी वॉच को रखो सरफेस पे, अपने फिंगर से आप चला के देखो उसके वो सारे के सारे फंक्शंस। इसमें हिलता ही नहीं है, मतलब इसका टच काम ही नहीं करता है बिल्कुल भी। हाथ में जब तक नहीं लोगे तब तक काम नहीं करता, और अदर वॉचेस का चल जाता है, इवन आईपीएस पैनल का भी चल जाता है। तो गाइज इस चीज़ में ये Ambrane हार जाती है, बहुत पीछे रह जाती है। मैंने ये डेडिकेटेड वीडियो भी डाल रखी है, आप जाके चेक कर लेना, ठीक है। वैसे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन कॉल कर दो। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.